इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेलवे के एग्जाम में पूछा गया था, इसको बनाते हैं। एक आदमी ने कुछ संतरे एक रुपया में तीन फल के दर से और कुछ और संतरे एक रुपया में दो फल के दर से खरीद लिए। उसे 20 प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए संतरे को प्रति दर्जन किस कीमत पर बेचना चाहिए? बनाते हैं, ठीक है। देखिए, एक रुपया में तीन फल खरीदता है या तीन मटन खरीदता है या तीन सब्जी खरीदता है या तीन बैलून खरीदता है, जो भी खरीदे, ठीक है। यहाँ लिख देते हैं सीपी और यहाँ पर लिख देते हैं वस्तु, जो भी है ऑब्जेक्ट लिख दे रहे हैं, ठीक है, कुछ भी है उससे कोई मतलब नहीं, ठीक है। एक रुपया में, एक रुपया में तीन फल खरीदता है, फिर से बोल रहा है एक रुपया में दो फल खरीदता है, कोई दिक्कत नहीं है। हम दोनों को बराबर करेंगे तो दोनों को बराबर करने के लिए तीन में क्या गुना करें भाई, तो दो कर दे रहे हैं और दो में तीन कर दे रहे हैं, तीन दूना छः, तीन दूना छः बराबर हो जाएगा, ठीक है। इसमें दो कर दे रहे हैं और इसमें क्या कर दे रहे हैं, तीन कर दे रहे हैं, ठीक है। सेम जो यहाँ पे हम किए वो भी रुपीस वाले में करेंगे, तो यहाँ भी दो कर दे रहे हैं और यहाँ भी तीन कर दे रहे हैं। टोटल कितना सीपी हो जाएगा भाई, तो दो एकम दो और इधर तीन एकम तीन, यानी कितना हो गया, पाँच हो गया, ठीक है, पाँच रुपीस हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, पाँच रुपीस हो गया। अब देखिए आगे क्या कह रहा है, उससे 20 प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए संतरों को प्रति दर्जन किस कीमत पर बेचना चाहिए, ठीक है। तो देखिए जब भी प्रॉफिट होता है वो हमेशा आपका कॉस्ट प्राइस पे होता है, क्रय मूल्य पे होता है। तो पाँच रुपये पे प्रॉफिट कितना होगा देखते हैं ना, पाँच गुने एक सौ बीस बटा सौ कर दीजिए डायरेक्ट, ठीक है। बीस प्रतिशत का प्रॉफिट हो रहा है, यानी कितना में बेचेगा, जितना में बेचेगा उसी में तो आपका प्रॉफिट होता है ना। कहते हैं ना कितना में बेच के उसको फायदा हुआ, इतना में बेच के उसको फायदा हुआ, ठीक है। याद रखिएगा प्रॉफिट और लॉस, ठीक है, वो हमेशा कॉस्ट प्राइस पे होता है, ठीक है। और कॉस्ट प्राइस जो है वो आपका सेलिंग प्राइस के बराबर रहता है। तो देखते हैं, ये जीरो जीरो कट जाएगा, <clears throat> पाँच एक पाँच, पाँच दो दस, दो छः के बारह, यानी छः रुपया में बेचेगा, यानी छः रुपया में बेचेगा तो उसको बीस प्रतिशत का लाभ होगा। छः रुपया में बेचेगा, पाँच रुपया वाला सामान को छः रुपया में बेचेगा तो उसको बीस प्रतिशत का लाभ होगा, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। Okay, thank you.